आस्टेलिया ने पहली पारी में 379 रन बनाए दूसरे दिन का खेल शुरू होने पर आस्टेलिया के कैमरन ग्रीन और टीम पेन ने पारी को आगे बढ़ाया वहीं कैमरन ग्रीन ने 47 रनों का योगदान दिया वहीं टीम पेन ने 50 रनों का योगदान दिया इसके बाद बैटिंग करने आए पैट कमिंग मात्र दो रन बना कर पवेलिकन लोड गए इसके बाद आस्टेलिया के इस टार गेंदवाज मिचल स्टार्ट बैटिंग करने आए इन्होंने अपने टीम के लिए 20 रनों का योगदान दिया वही नाथन लायन ने 24 रनों का योगदान दिया इसके बाद अंति विकेट के रूप पर जोस हैजल हुडाए जिन्हों ने गेरा रनों का योगदान दिया और इस प्रकार से आस्टेलिया की पहली पारी 379 रन पर आल आउट हो गई वही अगर बात की जाए भारत की गेंदवाजी की तो मुहम्मद सिराज ने 28 रन दे कर एक विकेट जटका वही इसके बाद नटराजन ने 24 दसमलों दो अभर की गेंद पर तीन विकेट जटके वही सारदिल ठाकुर ने 24 रन दे कर तीन विकेट लिए वही नवदीव सैनी 27 रन दे कर कोई विकेट नहीं लिए नवदीव सैनी कल्ग के मैस में चोटिल हो गए थे और आज उन्होंने कोई भी गेंदवाजी नहीं की वही वास्टिंगन सुन्दर ने 300 वर फेके और तीन विकेट लिए और इस प्रकार से आस्टेरिया की पहली पारी 379 रन पर आल आउट हो गई